पाराठा यहां इसे दल्व Atari पूरी कहते हैं, clot by are our all thehalt. इसके दिये मैं ने के ठीड थी, तो यह बनने में ने कूछ does खड़ी मसाले, 15-20 काली मिर्च, 6-7 लाल मिर्च, 10-15 लहसुन की कली, थोड़ा सजीरा, यहां पर दाल अच्छे से फूल गई है, इसको हम अच्छे से साफ कर लेंगे, 2-3 पानी से वाश करके, उसमें कच्छा बिल्कुल ने रह जाए, और इसको चली में पानी निकलने करी छ चुछ तेल भर खिर, 1 चमश जीरा जीरा, या ने चाटक ने राइन की के लिए जीरा है, ऐसी के साथ हम लहसुन डाल देंगे, लहसुन को यहां इसे खड़ा रखा हैं, नहीं है, क्योंकि बाद में इन सब को हम पीसुएंगे, लहसुन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है दाल की पराथे में लहसन जैसे फ्राइब हो जाएगा अच्छे से खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे और सारे मसाले काली मिर्च लॉंग तेज पत्ता इसमें आप हमेशा लाल मिर्च का ही चौक लगाएं बहुत अच्छा लगता है इसका फ् पसके साथ ही हमसमें और ज्यादा कुछ नहीं जालेंगे थोड़ी सी अधार नामक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से थोड़ी देर के लिए ढखकर छोड़ देंगे यहां पर मैं हींग डालना बूल गई थी इसलिए मैंने बाद में हींग डाल दिया है आप शुरू में भ दाल का भारी पन रहता है तो थोड़ा हलका रहता है गैस रगा रणी बनती है हिंग जरूर डालें इसमें इस तरह से थोड़ी दिर चला कर थोड़ी दिर के लिए ढख देंगे दाल जितनी अच्छी फूली रहेगी तो उतनी जल्दी ही बनेगी कई लोग पूरी को उबाल इसको दीमी आज पर हम 2-4 मिनट के लिए इस तरह से पकाएंगे पहले और बीच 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 में ढखकन हटाकर इसको चलाते जाएंगे और थोड़ी दिर बाद हम इसमें एक कप के करीब पानी डाल देंगे जादा पानी नहीं डालना है इसमें क्योंकि दाल पहले सी फूली है तो सॉफ्ट है बस दाल अच्छे से और सॉफ्ट हो जाए इतना ही पानी डालेंगे यहां मैंने एक कप के करीब पानी डाला है और दीमी आज पर 10-15 मिनट के छोड़ देंगे, थोड़ी देवार हम ढटा के देखेंगे, तो पानी अच्छे से सूप गया है, और दाल अच्छे से पक गई है, इसमें इस तरह से बनाने में जो इसका पूरन बनता है, बहुत टेस्टी लगता है, एक सौंधा पन रहता है उसमे दीमी आज पर इसको उलट पूलट कर चलाते जाएंगे, और थोड़ी से दाल के दाने को दबा के इस तरह से आप देख लिजे, दाल अच्छे से सौफ्ट हो जानी चाहिए, अब बस हम गैस की फ्रेम को बंद कर देंगे, और इसको अलग निकाल लेंगे बरतर में ठंडा ह होने के लिए, थोड़ी देर में अच्छे से ठंडी हो जाएगी, हमें पूरी तरह से ठंडा भी नहीं करना है, हलकी गरम रहेगी तभी हम पीसेंगे, इसमें से मैंने तेज पत्ता अलग कर दिया है, बाकी मसाले से में डले हैं, इसको थोड़ा थोड़ा करकर हम पीस एक कावडर तायार कर लेंगे, शुखा पावडर तयार कर लेंगे चाने के लाल का इस तरह से मैं पूरी दाल को पीस लिया आप देख सकते हूं इसे पानी का यूज बिलकुल भी नहीं करना है, हमआरे इसको पूरी दाल को पीस लिए ओग पूरन बोलते हैं आप इस तरह से भी टेस्ट कर सकते हैं बहुत अच्छा लगता है ये नमक आप इसी समय चेक लीजिए अगर कम है तो डाल लीजिए यहां भी मैंने नमक डालकर आटा तयार कर लिया था आटा हमें थोड़ा मुलायम ही चाहिए इसके लिए और इसमें हम इस सेल कर देंगे लुः को इसको हाथों के साहथ से इस तरह से बढ़ा लेंगे इसको बहुत हलके हांट से कर नहीं तो प्ले इसकता बहुत हलक्ज निकलाता है n it's pop बहार निकलाता है बिल्कुल हलके हलके हात से जिसको पोली कोशाए और इतना पतला हो सके आभए मैं जादा पतला नहीं किया है, मम्मी लोग पहले बहुत ही पतला बेलती थी इसको लेकिन मुझसे उतना अच्छा नहीं बनता, मैंने इसको पराठी जैसे हैं थोड़ा से मीडियम रखा है, बस इसको एक तरप से अच्छे से जबसिक जाएगा तो पलट लेंगे, इसमें आप ज इसको हम शेकेंगे, इस तरह से आप चारो तरफ लगा कर और घुमा घुमा कर सेक लें, आप देख सकते हैं कित अच्छा पराठा खूल गया है, बस हमें इसको दूसरे साइड से भी पलट कर इसी तरह से से शेक लेंगे, ये पराठी बहुत ही टेस्टी लगते हैं, और इस एक दिन दो दिन खा सकते हैं, भहत अच्छे लगते हैं, ठंडी भी बहुत टेस्टी लगते हैं, और पूरी इस तरह समने सारे पराठी तैयार कर लिए चली इसके साथ खाने के लिए हम गुराम तयार करते हैं, गर्मियों के मोसम पर आम से भी बना जाता है, लेकिन कोई भी रस्पी बनाँ आप भी ऩाल निकाल लिए लिए जारा लुटाए में पाउधा निकाले हैं अब इसके में एक मीठा शीरा बनाएंगे अब तो तक नियुक्त जीरा थोड़ी सी खड़ी सॉंफ और सोंट का पाउडर, काली मिर्श का पाउडर और सॉंफ का पाउडर लिया है। आप चाहें तो पहले से फुल आकर और पीस भी सकते हैं। लेकिन यहां पे पाउडर यूज किया है। और गुड़ लेंगे हम यहां पी मैंने दो बट्टी गुड़ लिया है। आप मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसके बाद मैंने एक दूसरे पैन में थोड़ा सा शुद्ध घी डाला है। इसको हमेसा घी में ही बनाए। करणळों करें में अज़ी कर ओंडा है. तुरूम करणों को डाला है। कि जीर और संफ तरपी डाला है। करणों क डाल देंगे। करणों दूम अच्छा राइनों के राय किलेमे, लो मिधियम अच्छाब और अच्छाने क्छा बाइन, ताकि करणों तरहला। करणों कोचार बीद जय outfits, तोरी दीर मेश के अव्हारrit है। तोड़ी ते रम इसको और पकाएंगे, बस करोंदे अच्छे सॉफ्ट हो गए, अब इसको निकाल लेंगे दूसरे बरतन में, इसका खटा मीठा शीरा बहुत अच्छा लगता है, करोंदे का टेस्ट खटा रहता है, बहुत ही अच्छा लगता है, पूरी के साथ, इसके बाद मैंने यहां पे डेड़ी ग्लास पानी डाल दिया है, सेम पैन में, और उसको हम अच्छे से गरम कर लेंगे बानी को, और इसम गुड़ को पहले से फुला कर चान कर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ अच्छा था, साफ था तो मैंने इसको डाल दिया है, गुड़ को अच्छे से पिगलने देंगे, यहां पे आप देख सकते हैं, गुड़ पूरी तरह से पिगल गया है, और पानी में तैयार किए थे, सौंट का पाउडर, सौंफ का पाउडर, काली मिर्च का उन सब को भी इसी से में डाल देंगे, और थोड़ी दिर गुड़ के साथ पालेंगे, इसमें फ्लेम हाई कर देंगे, ताकि गुड़ का अच्छे से शीरा मिक्स हो जाए, और थोड़ा सा गाढ़ा किसी भी रोटी के साथ पराटे के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बहुत टेस्टी रहता है, खट्टा मिठा, अब जब अच्छे से पानी में उबाल आ जाएगा, ताम इसमें करोंदे भी डाल देंगे, और थोड़ी दिर करोंदे को भी गुड़ के शीरे के साथ पका लेंगे, ताकि करोंदे में अच्छे से गुड़ की मिठा साजाए, और करोंद अच्छे सॉफ्ट हो जाए, गर्मियोमे यही चीज अधा, पलाए यही चीज़ आम के साथ बनाते हैं, वह बहुत अच्छा लगता है, जैसे हमने करोंदे को फ्राय किया है, आप आम को फ्राय करकर और इस तरह से बनाकर रख सकते हैं, बहुत अच्छा रखता है, थोड़ी दिर में थोड़ा की करॉंदो को देख लेंगे कि सॉफ्ट हो गए कि नहीं, बस करॉंदे थोड़ी अच्छे से बुलायम हो जाने चाहिए, अब शीरा अच्छे से पग गया है, इसे हम जादा गाढ़ा करेंगे, थोड़ा पतला ही रखेंगे, और गैस की फिलें बंद कर दी है, मैंने यहां पर थोड़ी तर ढख के छोड़ देंगे, थोड़ा से थंड़ा हो जाएगा, बस हम इसको सर्व करेंगे, यहां पर मैंने थोड़े से ताजी दही ली है, आप दही के साद भी पराठो को इंजॉय कर सकते हैं, तो इसी चटनी है, करॉंदे का गुराम है, और आलू पैगन की सबजी बनाई है, बहुत ही टेस्टी लगता है यह, एक बार आप जरूर इस तरह से चने दाल के पराठे बना के ट्राइ करिए, अगर आप करॉंदे का गुराम नहीं बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है, इस तरह साप नाश्टे बना सकते हैं, बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं, बहुत हैं, और इसको सफर में भी आप ले जा सकते हैं, बस इस चीज का धिहान रखें कि दाल अच्छे से पकी होनी चाहिए, अगर आपको इस चने के दाल की र बहुत हैं, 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